हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपने YouTube channel star line coaching centre में। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं चैप्टर नंबर 2 का राष्ट्र, राज्य एवं राष्ट्र की आय, अध्याय नंबर जो दूसरा है अर्थव्यवस्था का, उसका राज्य एवं राष्ट्र की आय। इस चैप्टर का टोटल आज ऑब्जेक्टिव देखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले प्यारे बच्चों आप लोग एक बार शेयर कर दीजिए। चलिए, और जो भी प्यारे बच्चों नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सभी विद्यार्थी आप लोग एक बार लाइक कर दीजिए। तो चलिए प्यारे बच्चों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो पहला क्वेश्चन देखिए है, भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है। देखिए आप लोग का इसका आंसर दिख रहा होगा, बाकी के आंसर आप लोग को नहीं दिखेगा। तो भारत में वित्तीय वर्ष किसे कहा जाता है? तो 1 अप्रैल से 31 मार्च तक को वित्तीय वर्ष कहा जाता है। क्या वर्ष कहा जाता है? वित्तीय वर्ष। चलिए दूसरा क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन में है कि भारत में किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? मतलब भारत का कौन सा ऐसा राज्य है जो सबसे अधिक आय है प्रति व्यक्ति? बिहार का, चंडीगढ़ का, हरियाणा का या गोवा का? तो सबसे अधिक आय वाला प्रति व्यक्ति आय वाला राज्य कौन सा है? आप लोग जितने भी प्यारे बच्चे जुड़े हुए हैं लाइव सेक्शन में, आप लोग आंसर देते चलिए। और जो भी प्यारे बच्चों बाद में वीडियो देखते हैं वो कमेंट में आंसर जरूर देते चलिए। चलिए तो इसका आंसर उससे आप लोग को देखिए, आंसर देने से आप लोग को इस पता चलेगा कि आप लोग को कितना ऑब्जेक्टिव याद है। तो भारत में किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? तो वह गोवा का है। चलिए तीसरा नंबर की ओर आइए। तीसरा में है कि बिहार में किस जिले का प्रति व्यक्ति आय अधिक है? बिहार की बात कर रहा है, बिहार में किस जिला का प्रति व्यक्ति आय अधिक है? पटना का है या फिर गया का, शिवहर का या नालंदा का? पटना, गया, शिवहर, नालंदा, ये चारों में से आप बिहार में जो है सबसे अधिक आय वाला जिला कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पटना जो है सबसे अधिक प्रति व्यक्ति आय वाला जिला है। चलिए चार नंबर की ओर बढ़ते हैं। चार नंबर में है कि दादा भाई नौरोजी ने सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान कब लगाया गया था? उन्नीस सौ अड़सठ में, उन्नीस सौ अठारह सौ अड़सठ में, उन्नीस सौ अड़सठ में या फिर अठारह सौ अठहत्तर में, उन्नीस सौ अंठानवे में। चलिए इसका आप लोग जवाब दीजिए।
तो दादा भाई नौरोजी ने सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान जो है अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में लगाए थे। चलिए पाँच नंबर की ओर बढ़े। पाँच नंबर में क्वेश्चन में है कि प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत निम्न में से किसे शामिल किया जाता है? प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत निम्न में से किसे शामिल किया जाता है? आय कर को या उत्पाद कर को या फिर बिक्री कर को या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आप लोग आंसर दीजिए। तो, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आय कर को जो है प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत शामिल किया जाता है। छः नंबर में देखिए, छः नंबर में है कि सन 2008 के अनुसार भारत की औसत प्रति व्यक्ति आय है, मतलब 2008 के से 9 के अनुसार, 9 के अनुसार भारत की औसत प्रति व्यक्ति आय कितना था? बाईस हजार पाँच सौ तिरपन रुपया या पच्चीस हजार चार सौ चौरानवे रुपया या छः हजार छः सौ दस रुपया या चौवन हजार आठ सौ पचास रुपया था। तो भारत में जो औसत प्रति व्यक्ति आय जो था वह पच्चीस हजार चार सौ चौरानवे रुपया था। दो हजार किसके आठ और नौ के अनुसार पूछेगा कि कितना था, तब पच्चीस हजार चार सौ चौरानवे रुपया। चलिए सात नंबर की ओर आइए। सात नंबर में है कि उत्पाद एवं आय गणना विधि आर्थिक दृष्टिकोण से है, सहज है, वैज्ञानिक है, व्यवहारिक है या इनमें से सभी है। तो उत्पाद एवं आय गणना विधि आर्थिक दृष्टिकोण से जो है वह क्या है? तो सहज भी है, वैज्ञानिक भी है और फिर व्यवहारिक भी है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से सभी। चलिए आठ नंबर की ओर आइए। आठ नंबर में है योजना काल में भारत की औसत वार्षिक विकास दर रही है दो तीन पॉइंट पाँच प्रतिशत, चार पॉइंट दो प्रतिशत, छः पॉइंट पाँच प्रतिशत या फिर सात प्रतिशत। योजना काल में भारत की औसत वार्षिक विकास दर रही है तो क्या रही है?
तो इसका जो वार्षिक प्रतिशत दर जो औसत वार्षिक विकास दर जो रही है वह चार पॉइंट दो प्रतिशत रही है। चलिए नौ नंबर में आइए। नौ नंबर में है कि बिहार में प्रति व्यक्ति गरीबी में गुजर रही है चौदह पॉइंट इकतालीस पॉइंट चार प्रतिशत या बयालीस पॉइंट तीन प्रतिशत या इक्यावन पॉइंट चार प्रतिशत या इकसठ पॉइंट चार प्रतिशत। तब बिहार में प्रति व्यक्ति गरीबी में गुजर रही है तो इसका आंसर आप लोग दीजिए। तो इसका आंसर हो जाएगा इकतालीस पॉइंट चार प्रतिशत जो है गरीबी में गुजर रही है। चलिए दस नंबर की ओर आइए। दस नंबर में है कार्यों के बदले में जो पारिश्रमिक मिलता है उसे क्या कहते हैं? मतलब जब हम कार्य मतलब काम करते हैं और जो काम कदले करने के बाद हमको पारिश्रमिक दिया जाता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? व्यय कहते हैं, आय कहते हैं, पूंजी कहते हैं या इनमें से सभी कहते हैं। तो कार्य मतलब जब आपको कहीं भी काम करने जाते हैं तो काम के बाद आपको आपको क्या दिया जाता है? रुपया पैसा दिया जाता है। तो रुपया पैसा क्या कहलाता है? आय कहलाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर। चलिए ग्यारह में आइए। ग्यारह में है कि बिहार में किस जिले का प्रति व्यक्ति आय जो है सबसे कम है? नालंदा का, रोहतास का, शिव सिवान का या शिवहर का? बिहार में किस जिले का प्रति व्यक्ति आय जो है सबसे कम है? चलिए बताइए इसका आंसर तो हुआ हो जाएगा शिवहर का जो है प्रति व्यक्ति आय जो है सबसे कम है बिहार में। चलिए बारह नंबर में आइए। बारह नंबर क्वेश्चन में है कि बिहार की अर्थव्यवस्था में प्राथमिक क्षेत्र का मुख्य अंग कितने हैं? बिहार का जो अर्थव्यवस्था है उसमें प्राथमिक क्षेत्र का प्रमुख अंग कितने हैं? निर्माण है, कृषि है, परिवहन है या फिर व्यापार है? प्रमुख अंग पूछ रहा है। चलिए इसका आंसर दीजिए। तो प्रमुख अंग जो है वह कृषि है। बिहार का अर्थव्यवस्था का प्रमुख यानी प्राथमिक क्षेत्र का प्रमुख तो वह कृषि है। कृषि क्षेत्र को प्राथमिक कहते हैं।
चलिए तेरह नंबर की ओर आइए। तेरह नंबर में है वर्ष 2005 से 6 निम्नलिखित में किस राज्य का प्रति व्यक्ति आय अपेक्षाकृत अधिक थी? मतलब वर्ष 2005 से 6 में जो है किस राज्य का प्रति व्यक्ति आय जो अपेक्षा अपेक्षाकृत अधिक है, अधिक थी, मतलब अब है नहीं, उस टाइम क्या था, अधिक था। तो महाराष्ट्र का, गुजरात का, उड़ीसा का या फिर उत्तर प्रदेश का? महाराष्ट्र का, गुजरात का, उड़ीसा का या फिर उत्तर प्रदेश का? चलिए इसका आंसर आप लोग दीजिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? वह जो था महाराष्ट्र का था। चलिए आगे बढ़ते हैं चौदह नंबर की ओर। चौदह नंबर में है कि राष्ट्रीय आय का अर्थ है सरकार की आय, सार्वजनिक उपक्रमों की आय या पारिवारिक आय या उत्पादों के संसाधनों की आय। तो राष्ट्रीय आय का मतलब क्या होता है? राष्ट्रीय आय का मतलब क्या होता है बताइए। आप लोग जितने भी प्यारे बच्चे जुड़े हुए हैं लाइव सेक्शन में, आप लोग आंसर जरूर देते चलिए। और साथ ही साथ biharboard के जितने भी प्यारे बच्चे तैयारी कर रहे हैं सभी के पास यह वीडियो जरूर शेयर कीजिए। आपके पास जितने भी ग्रुप ग्रुप होगा सभी में आप लोग शेयर कर दीजिए वीडियो। और जो भी प्यारे बच्चों नए हो वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? उत्पादन के संसाधनों का आय होता है। चलिए पंद्रह नंबर की ओर आइए। पंद्रह नंबर में है कि बिहार की आय में सर्वाधिक योगदान होता है कृषि क्षेत्र का, औद्योगिक क्षेत्र का, सेवा क्षेत्र का या इनमें से कोई नहीं। जो मतलब बिहार का आय है उसमें सर्वाधिक योगदान किसका होता है? कृषि क्षेत्र का होता है या औद्योगिक क्षेत्र का होता है या सेवा क्षेत्र का होता है? तो बिहार में कृषि का मतलब बिहार में सर्वाधिक योगदान जो होता है वह सेवा क्षेत्र का होता है। चलिए सोलह नंबर में देखिए, सोलह नंबर में राष्ट्रीय गणना का आयाम नहीं है, मौद्रिक उत्पादन या फिर सरकार का राष्ट्रीय उत्पादन, सकल राष्ट्रीय उत्पादन या शुद्ध राष्ट्रीय उत्पादन या सकल घरेलू उत्पादन। राष्ट्रीय गणना का आयाम कौन नहीं है? चलिए आंसर आप लोग जरूर दीजिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? मौद्रिक उत्पादन जो है राष्ट्रीय आय का आयाम जो है नहीं है।
चलिए सत्रह नंबर की ओर आइए। सत्रह नंबर में है कि आ राष्ट्रीय आय जाना जाता है आय गणना विधि द्वारा या व्यावसायिक गणना विधि द्वारा या उत्पाद गणना विधि द्वारा या उपयुक्त सभी के द्वारा। तो वह जो है राष्ट्रीय आय का कैसे जाना जाता है? आय गणना विधि द्वारा, व्यावसायिक गणना विधि द्वारा, उत्पाद गणना विधि द्वारा या उपयुक्त सभी। चलिए इसका आंसर दीजिए। तो वह जो है आय गणना विधि द्वारा भी जाना जाता है, व्यावसायिक गणना विधि द्वारा और उत्पाद गणना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी हो जाएगा। चलिए अठारह नंबर की ओर आइए। अठारह नंबर में है कि बाई बराबर सी प्लस एल फॉर्मूला को बताया है प्रोफेसर केन्स ने, प्रोफेसर फिशर ने या फिर प्रोफेसर मार्शल ने या प्रोफेसर पीगू ने। तो वह प्रोफेसर केन्स ने बताया। चलिए उन तो ये देखिए, ये था हम लोग का टोटल अट्ठारह क्वेश्चन। इस चैप्टर जो, जो है इतना ही क्वेश्चन बनता है। तो हम लोग आज टोटल देख लिए कितना, इस चैप्टर का टोटल क्वेश्चन देख लिए, इस चैप्टर का टोटल क्वेश्चन हम लोग देख लिए। तो चलिए, और जितने भी प्यारे बच्चों, और इसी तरह हम हर एक चैप्टर बाई चैप्टर का क्वेश्चन देख रहे हैं। तो आप लोग जितने भी प्यारे बच्चे हैं सभी लोग चैनल को जितने भी नए हैं और जो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए वो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि हर एक चैप्टर बाई चैप्टर का आपको तैयारी अच्छे ढंग से हो जाए। और अपने दोस्तों मित्रों के पास शेयर जरूर कीजिए। तो चलिए प्यारे बच्चों, मिलते हैं कल की वीडियो में। तब तक आप लोग हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और मन लगा के पढ़ाई करते रहिए। तो मिलते हैं कल की वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।